Welcome back दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है मेरे चैनल grow your talent पर। हाँ जी, मैं हूं deepak spart, फिर से ले चल रहा हूं आपको एक नए इंस्ट्रूमेंट के बारे में बताने के लिए। हाँ जी, मैं आपको आज बताऊंगा autoclave के बारे में। आपका autoclave जो होता है moist heat पर बेस्ड होता है। चलो यहाँ नहीं बताता आपको, मैं पूरा का पूरा autoclave ही दिखाता हूँ, किस तरीके से वर्क कर रहा है, पूरी चीजें दिखाता हूँ। So guys follow me. Okay दोस्तों, autoclave को बताने से पहले पहले मैं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूं, क्योंकि हमारा जो autoclave होता है वो sterilization पर बेस्ड होता है। कौन से वाले sterilization पर? moist heat sterilization पर हमारा autoclave बेस्ड होता है। तो आप पहले पूरा कॉन्सेप्ट sterilization का जानिए, उसके बाद ही आपको autoclave अच्छी तरह से समझ में आएगा, ठीक है ना। sterilization, sterilization क्या होती है कि ऐसी प्रोसेस जिससे हमारे surface, article, medium, these will be free from microbes और कंटामिनेशन, ठीक है। ऐसी प्रोसेस जिससे हमारे surface, articles, medium free from contamination हो जाए, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम sterilization कहेंगे। अब कैसे कंटामिनेशन फ्री हो रहा है, क्या हो रहा है इस प्रोसेस में? अगर आप बैक्टीरिया की बात करोगे तो sterilization से क्या होता है, बैक्टीरिया के अंदर प्रोटीन का कोगुलेशन हो जाता है उसका भी। और वायरल की बात करो तो वायरस में वायरल जो एनवेलप होता है वो भी डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। तो इसे हम sterilization कहेंगे। अब sterilization को भी अगर आप फर्दर डिवाइड करोगे तो it will be divided into two parts. First one is physical method and second is chemical method. अब केमिकल्स में भी क्या होता है, different chemical reagents are use, ठीक है। वो केमिकल कौन कौन से हो सकते हैं आपके, एल्कोहल हो सकता है आपका, एल्डिहाइड हो सकते हैं आपके, ठीक है, डाइज हो सकती है, हेलोजेंस होते हैं, गैसेस हो सकती हैं, surface active reagents, metallic salts और फिनोल्स, ठीक है। ये जनरली आपके केमिकल रिएजेंट्स होते हैं। हमको फोकस करना है physical method पे, क्योंकि हमको autoclave के बारे में जानना है, ठीक है। physical method में फर्स्ट है सनलाइट, सनलाइट से भी sterilization होता है, आप सब जानते हैं, पता नहीं मुझे इससे जरूरत नहीं है। और सेकंड वन is आपका ड्राइंग। ड्राइंग में क्या करते हो आप, कोल्ड ड्राइंग करते हो, आप फ्रीज ड्राइंग से भी कर सकते हो, आप ऑस्मोटिक शॉक भी दिए जाते हैं, ठीक है। और next is heat sterilization. Heat sterilization it is a main, ठीक है। इसमें क्या होता है, heat sterilization भी हम दो टाइप से कर सकते हैं। First is a dry heat sterilization and second one is the moist heat sterilization. Dry heat में क्या क्या होता है, इंसिनरेशन से अभी sterilization कर सकते हो, फ्लेमिंग प्रोसेस हुई आपकी, और हॉट एयर ओवन, ये वाला भी इंस्ट्रूमेंट काफी यूज होता है लेबोरेटरीज में, ठीक है। तो इसमें जनरली क्या हॉट एयर ओवन क्या स्लाइस करते हैं गाइस, मैंने हॉट एयर ओवन की भी मैं autoclave के बाद वीडियो बनाऊंगा, आप उसे देख सकते हो, ठीक है। तो हॉट एयर ओवन में क्या होता है आपकी, इसमें फोर्सेप्स को, ठीक है, अपने सीजर्स को, इन सबको इसमें स्लाइस किया जाता है। और नेक्स्ट आपका जो होता है moist heat, यही हमारा इंपॉर्टेंट है। moist heat में क्या क्या आते हैं आपके, बॉइलिंग भी है आपका moist heat में, autoclave भी होता है आपका, pasteurization होता है, tyndalization. इसका सिंपल सा फंडा याद कर लो, बहुत सिंपल सी ट्रिक। आप एक स्टैंडर्ड लो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर अगर प्रोसेस हो रही है तो उसे हम बॉइलिंग कहेंगे, अगर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जाएगा तो उसे हम autoclave कहेंगे, और हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे आएगा तो उसे हम pasteurization कहेंगे। आपके तीनों प्रोसेस नॉर्मलाइज होंगे, ठीक है, आसानी से समझ चुके होंगे आप आप। और tyndalization में क्या करते हैं, इसमें एट एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे इसको स्लाइस किया जाता है, ठीक है, इस प्रोसेस में, ठीक है। तो हमको क्या है फोकस करना autoclave पर, ठीक है। और आपका फिल्ट्रेशन भी हुए, फिल्टर फिल्ट्रे फिल्टर से भी आप sterilization करते हो। इसमें क्या होता है, सेवरल फिल्टर्स are use, जैसे कि आपके मेम्ब्रेन फिल्टर हो गए, आपके एयर फिल्टर हो गए, आपके एस्बेस्टॉस फिल्टर हो गए, सिरिंज फिल्टर हो गए, एक्सेट्रा, ठीक है। And next is रेडिएशन, रेडिएशन में भी क्या होता है, आपकी एक्स रेज हुई, गामा रेज हुई, बीटा रेज हुई, अल्ट्रावायलेट रेज हुई, इनसे भी आप sterilization करते हो। हमें केवल फोकस करना है Autoclave. अब अपने autoclave को उठा लो। अब autoclave का प्रिंसिपल क्या होता है autoclave में, ठीक है, autoclave इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है, अगर आप उसके जब autoclave का सिंपल सा फंडा क्या होता है, प्रिंसिपल क्या होता है, autoclave के अंदर जो वाटर होता है उसका वेपर प्रेशर क्या होता है, सराउंडिंग्स के वेपर प्रेशर के बराबर हो जाता है। प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है, प्रेशर बढ़ेगा तो आपका टेम्परेचर भी बढ़ेगा, और टेम्परेचर बढ़ेगा तो थोड़ा सा टाइम कम होगा, ठीक है। इसलिए हम नॉर्मली क्या देखते हैं, जब कभी आप autoclave का टेम्परेचर बढ़ाते हो, ठीक है, तो उसका प्रेशर बढ़ने के साथ साथ टेम्परेचर जब आप बढ़ाते हो, सेट करते हो और ज़्यादा हमको टेम्परेचर बढ़ाना है तो आप नॉर्मली देखते हो टाइम भी उसका थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो नॉर्मल अधिकतर स्टैंडर्ड वैल्यू क्या होती है, सारी लेबोरेटरीज में एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर दिया जाता है। कितने एल बी एस प्रेशर पर, पंद्रह एल बी एस प्रेशर पर, कितने मिनट्स के लिए, पंद्रह मिनट्स के लिए, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका autoclave है, ठीक है, इसका ये फंडा सिंपल सा फंडा है, ठीक है। तो अब मैं आपको पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा। आइए गाइस, मैं आपको अब autoclave को के बारे में पूरा बता देता हूँ किस तरीके से autoclave यूज़ किया जाता है, ठीक है, लैब में। ये आपका पूरा का पूरा autoclave है, ठीक है, देख लीजिए इसे आप। पहले हम क्या करेंगे, स्विच से ऑन कर लो, ठीक है, स्विच को ऑन कर लिया, ये स्विच है आपका, ऐसे आप ऑन कर सकते हो। पहले आपको मैं पहले एक्सटर्नली बता दूं, फिर आपको मैं करके दिखाऊंगा, ठीक है। स्विच है, अगर आप नीचे आओगे, अगर पूरे को ऊपर आप पहले पूरा autoclave देख लीजिए, इस तरीके का होता है, ठीक है। अब आप नीचे आइए, नीचे क्या है आपका, ये आपका वाटर रिलीजर। जब आपको लग रहा है autoclave के अंदर का जो वाटर लेवल है अगर वो ज़्यादा है तो इसकी हेल्प से आप उसे फ्री कर सकते हो, वाटर को निकाल सकते हो, ठीक है। ये आपका वाटर रिलीजर हो गया। अब इधर देखिए, ये होता है आपका प्रेशर वाल्व, ये आपका प्रेशर वाल्व है, इसकी हेल्प से हम अंदर का प्रेशर मेंटेन करते हैं। जब हम टेम्परेचर सेट कर देंगे तो ऑटोमेटिकली प्रेशर भी सेट हो जाता है आपका। प्रेशर मैंने आपको बता दिया, ये fifteen L B S pressure लिया जाता है, ठीक है। इधर आइए, ये है आपका स्टीम रिलीजर, ये है आपका दोस्तों, ये आपका स्टीम रिलीजर है, ठीक है। इसकी हेल्प से क्या करते हैं, अंदर का जब हमें पूरा autoclave हो जाता है हमारे अंदर, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तो इससे स्टीम को अच्छी तरह से आप रिलीज कर लीजिए, ठीक है, तब इसे हम ओपन करते हैं, ठीक है। ये आपका स्टीम रिलीजर हो गया। <clears throat> अब ये देखिए गाइस, ये है आपका पूरा का पूरा कंट्रोलर या फिर कंट्रोल पैनल भी बोल सकते हो आप, ठीक है। इसमें क्या आप देख सकते हो, टाइमर भी है, टेम्परेचर भी है। <clears throat> आप इस पर टेम्परेचर सेट कर दोगे, ये रहा आपका सेट करने का, इससे आप टेम्परेचर को बढ़ा सकते हो और इससे आप टेम्परेचर को रिड्यूस कर सकते हो, ठीक है। और टेम्परेचर मैंने आपको बताया ही था, एक सौ इक्कीस degree centigrade at fifteen L B S pressure for fifteen minutes के लिए दिया जाता है, ठीक है। जब आप टेम्परेचर सेट कर दोगे एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड तो प्रेशर वाल्व ऑटोमेटिकली ही प्रेशर को टेम्परेचर के अकॉर्डिंग सेट कर लेगा। ये आपके ये आपके इंडिकेटर है, आप देखिए ये आपका मेंस इंडिकेटर है और ये आपका लोड इंडिकेटर है और ये लो वाटर इंडिकेटर है, ठीक है। मेंस क्या करेगा, जब आपका autoclave स्टार्ट हो जाएगा तो आपको इंडिकेट कर देगा। लोड इंडि, लोड इंडिकेटर क्या होता है, अगर आपको लग रहा है या फिर autoclave खुद ही ये फील कर लेगा कि अंदर अगर ऑब्जेक्ट्स की जो कंटेंट है वो ज़्यादा वेट का है तो आपको ये इंडिकेट कर देगा, जिससे आप ऑब्जेक्ट को कम भी कर सकते हो। ये आपका लो वाटर, अगर आपका वाटर टेट्रापॉड से कम है तो ये आपको इंडिकेट कर देगा, ठीक है। ये आपका कंट्रोल पैनल है। अब आइए यहाँ पर, ये आपका है pedal lifting system. Pedal lifting system की हेल्प से आप क्या करोगे, Autoclave को अप डाउन करोगे, मतलब ओपन भी करोगे क्लोज भी करोगे, ठीक है। और ये ऊपर देखिए आप, ये आपका ये आपका पूरा लिड रेडियल लॉक सिस्टम है, ठीक है। ये लिड रेडियल लॉक सिस्टम है, इसे टर्न करोगे क्लॉक वाइज से एंटी क्लॉक क्लॉक वाइज, जिसकी हेल्प से आप क्लैम्प्स को, ये आपके क्लैम्प्स हैं, इनको फ्री करोगे और फिर आपका autoclave ओपन होना स्टार्ट हो जाता है। ये आपका हैंडल है, इसकी हेल्प से आप इसे फ्री कर सकते हो और इसे इसे आप लॉक भी कर सकते हो, ठीक है। आप इसे पहले फ्री कर लीजिए लिड रेडियल लॉक सिस्टम की हेल्प से। अभी आपका फ्री हो जाएंगे क्लैम्प्स। आप इस हैंडल को, ये आपका ये आपका हैंडल पूरा का पूरा लॉक है, इसकी हेल्प से आप हैंड फ्री करके, ठीक है, तब आप पैडल लिफ्टिंग सिस्टम की हेल्प से इस autoclave को उठाओगे। जब आप उठाओगे तो ये आपका है, ये आपका लिड लिफ्टिंग सिस्टम है। जब आप पैडल लिफ्टिंग सिस्टम से आप उठाओगे तो लिड लिफ्टिंग सिस्टम इसे हेल्प करेगा क्लोज या ओपन होने के लिए, ठीक है। देखिए आप जैसे आपने पैडल लिफ्टिंग सिस्टम को प्रेस किया तो ये आपका autoclave खुल रहा है। इसे आराम से स्मूथली आप इसे खोल लीजिए, ठीक है। ये अब गाइस अंदर आइए, मैं आपको अंदर का बताता हूँ, ठीक है। अंदर देखिए गाइस, आप सर अंदर दिखाइए, ये आप देखिए गाइस, ये आपकी बकेट भी बोल सकते हो आप, या फिर इसे ट्रे भी बोल सकते हो। ट्रे किस लिए होती है? आपके ऑब्जेक्ट्स को रखने के लिए, ठीक है। अगर आप इसे ओपन करोगे ट्रे को तो आप ट्रे के अंदर देख सकते हो, ये आपने ओपन ओपन की ट्रे, ठीक है। आप अंदर देखिए अच्छी तरह से दिखाइए सर फोकस करके, ये आपका टेट्रापोड है। किसी किसी में टेट्रापोड ट्राईपोड भी होता है, ठीक है। और टेट्रापोड के आप नीचे देखोगे तो हीटिंग एलिमेंट दिख रहा होगा आपको। हीटिंग एलिमेंट किस लिए? कि पूरा का पूरा हीट करने के लिए, ठीक है। ये आपका हीटिंग एलिमेंट है। और आप वाटर लेवल देख लीजिए, टेट्रापोड के जस्ट ऊपर है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं है। ये आपका वाटर लेवल autoclave का होना चाहिए, ठीक है। आप आप ट्रे को अंदर रख दीजिए, ठीक, आपने ट्रे रख दी। और हम ट्रे ट्रे को जनरली यूज़ क्यों करते हैं? इसमें हमारे सारे जो ऑब्जेक्ट्स हुए, जैसे कि आपका medium हुआ या फिर आपका conical flask हुआ आपका, ठीक है, साइंटिफिक ट्यूब हुई, इनको आराम से इसमें ट्रे में रख सकते हो, ठीक है। वही पैडल लिफ्टिंग सिस्टम की हेल्प से इसे उठाइए, प्रेस कीजिए, है ये फ्री है। अब इस हैंडल को लॉक कीजिए। अब आप इस रेडियल लिफ्टिंग सिस्टम जो आपका लिड रेडियल लॉक सिस्टम है उसकी हेल्प से आप इसे एयर टाइट कर लीजिए, ठीक है। ये आपका एयर टाइट हो चुका है। एयर टाइट क्यों करते हैं गाइस? अंदर की एयर बाहर ना जाए और बाहर की एयर अंदर ना आए, ठीक है, जिससे अंदर का एनवायरनमेंट मेंटेन हो जाता है, ठीक है। और जी हमारा autoclave जो होता है ये डबल लेयर होता है, ठीक है ना। ये आपका एक्सटर्नली हो गया। जब अनफेवरेबल कंडीशन आती है, लगता है कि ये आपका कंट्रोल पैनल काम नहीं कर रहा है, तो ये ये सेफ्टी वाल्व क्या करेगा आपका, ये सेफ्टी वाल्व होता है, इसमें जो लगा हुआ ग्लास जो है वो ब्रेक कर जाएगा, ठीक है, और स्टीम बाहर निकल जाएगी, इससे आपका autoclave सेफ रहेगा, ठीक है गाइस। ओके दोस्तों, आप क्या करोगे, इसमें आप आपने इसको अच्छी तरह से प्रेस कर दिया, ठीक है। इसके बाद क्या करोगे, आप ऑन कर लोगे, ठीक है। आप जैसे ही ऑन करोगे ये देखिए इंडिकेटर हो गया, ठीक है, इंडिकेटर आपको शो कर रहा है, ठीक है, ये आपको इंडिकेट कर देगा, लोड भी ठीक है, इंडिकेट हो गया आपका। अब इसके बाद आप टेम्परेचर आप सेट करो, हमने ऑटोमेटिकली सेट किया हुआ, टेम्परेचर आपका सेट हो जाएगा one twenty one degree centigrade for fifteen L B S pressure for fifteen minutes, ठीक है। इस तरीके से आप आप क्या करोगे, इसे आप फिफ्टीन, हाँ एक बात और गाइस दोस्तों, एक बात और, आपने जो टेम्परेचर वन ट्वेंटी वन आप डिग्री सेंटीग्रेड जो आप इस पर सेट करोगे उसको क्या करेंगे, जब तक कि प्रेशर वाल्व जब तक कि प्रेशर वाल्व की जो जो सुई है वो फिफ्टीन पर नहीं आ जाए तब उस तब तक आप टाइम को काउंट नहीं करोगे। जब आपके जो प्रेशर वाल्व है फिफ्टीन आ जाएगा, ऐसे क्यों कर रहे हो कि जब तक कि आपका टेम्परेचर एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड नहीं पहुंच जाएगा अंदर का, तब उसके बाद ही आप क्या टेम्परेचर को काउंट करना स्टार्ट करते हो। ऐसे नहीं है कि डायरेक्ट पहुंच जाओ, कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं है कि डायरेक्ट टेम्परेचर आपका एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाएगा। वो धीरे धीरे करके स्लोली जब आपका एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर पहुंच जाए उसके बाद आप टाइमर लगाएंगे पंद्रह मिनट तक के लिए, ठीक है। तब आप फिफ्टीन मिनट्स तक के लिए टाइमर लगा के अब पूरा का पूरा autoclave होने के लिए छोड़ दोगे, ठीक है गाइस। इसके बाद आप पंद्रह मिनट के बाद क्या होता है हम आपको दिखाते हैं। अब गाइस आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है, अब पंद्रह मिनट के बाद हम देखते हैं क्या, इसको पहले आप ऑफ कर दीजिए, ठीक है। ऑफ करने के बाद ध्यान रखना दोस्तों, इस थोड़ा कूल होने दीजिए। कूल होने के बाद क्या करोगे, आप स्टीम को फ्री कर दोगे, जो आपको मैंने स्टीम रिलीजर दिखाया था। आप स्टीम को पूरी की पूरी फ्री कर दो, जिससे अंदर जितनी वेपराइजेशन बनी हुई वो बाहर निकल जाए। फ्री करके तब आप अपने autoclave को ओपन करोगे और जितने भी आपके ऑब्जेक्ट्स अंदर हैं उनको बाहर निकालोगे, ठीक है गाइस। ओके दोस्तों, it's all about the autoclave. If you like my video दोस्तों, if you like my video please hit the like button for my video and also subscribe my channel. अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो मेरा चैनल और ग्रो करेगा और मैं आपके लिए और वीडियो बनाऊंगा।